Hello everyone, welcome to my YouTube channel M K plus point. इसके पहले का जो वीडियो लेक्चर था उसमें आपको बताया थे विद्यार्थी कि सीपेज प्रेशर क्या होता है, पोर वाटर प्रेशर क्या होता है और पोर वाटर प्रेशर को किस प्रकार से निकाला जाता है, उसका क्या फॉर्मूला है। यू से आपको सूचित किया जाता है पोर वाटर प्रेशर को, जिसका फॉर्मूला होता है gamma W into H. H हुआ विद्यार्थी कि आपका वाटर का लेवल कितना दूर तक है सॉइल में, वही हाइट से अगर जो मल्टीप्लाई कर देते हैं यूनिट वेट ऑफ वाटर में, तो वो जो आपका वैल्यू आ जाता है पोर वाटर प्रेशर का। आज का वीडियो लेक्चर में विद्यार्थी आपको बताएंगे स्टेडी स्टेज सीपेज कंडीशन में जो सॉइल रहता है तो यहाँ Factor of Safety कितना होगा उसको निकालने के लिए। तो देखिए विद्यार्थी, यहाँ पर हम पोर वाटर प्रेशर you का यूज करेंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप मेरा पहला वीडियो लेक्चर देख लें, because वहाँ आपको हम ब्रीफली डिस्कस करके बताएं कि यू का formula gamma W into H कैसे आता है, तब आपको इस लेक्चर में जो भी बताएंगे वो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ देखिए विद्यार्थी, सबसे पहले बताते हैं स्टेडी स्टेट सीपेज का मतलब क्या होता है। सीपेज का मतलब तो आपको बता दिए थे कि when the water flow through the soil this is called seepage. अब देखिए यहाँ क्या स्टेडी स्टेट सीपेज, इसमें देखिए क्या लिखे कि steady state seepage means flowing of water in constant gradient और स्लोप। अगर जो वाटर आपको फ्लो होता है सॉइल में विथ कांस्टेंट ग्रेडियंट, यानी कि कुछ आपका स्लोपिंग रहेगा यहाँ इस सॉइल में, तो इस कंडीशन में जो आपका वाटर फ्लो होता है सॉइल में तब इसको बोला जाता है steady state seepage. Steady state का मतलब होता है विद्यार्थी यहाँ पर आपका जो फ्लो ऑफ वाटर होगा विथ कांस्टेंट ग्रेडियंट, यहाँ पर जो स्लोप रहेगा कांस्टेंट रहेगा, यानी कि यहाँ से अगर जो स्टार्ट हो रहा है स्लोप तो हर जगह आपका स्लोप इतना ही रहेगा, आपका वेरी नहीं करेगा। तो इस कंडीशन में जो आपका वाटर फ्लो करता है थ्रू the soil, इसको बोला जाता है स्टेडी स्टेट सीपेज। तो आपको स्टेडी स्टेट सीपेज क्या है विद्यार्थी आपको पता चल गया है। अब देखिए इस कंडीशन में Factor of Safety कितना होगा उसको निकालने के लिए हम बताएंगे। यहाँ तक कि विद्यार्थी हम सब चल रहे हैं क्या चीज में, इन्फिनाइट स्लोप में। मान लेते हैं स्लोप यहाँ क्या है, आइए ऊपर का जो आपका सरफेस है ये ग्राउंड सरफेस है, ग्राउंड लेवल है, और ये जो आपका नीचे का जो प्लेन है ये आपका फेल्योर प्लेन है। तो देखिए ए बी का डायमेंशन मान लेते हैं बी, ऊपर चूंकि आपका क्या है स्लोप में मटेरियल प्रेजेंट है यानी सॉइल प्रेजेंट है, तो इसके कारण वेट लगेगा, तो वेट के कारण क्या वहां पर स्ट्रेस डेवलप होगा। तो मान लेते हैं वो स्ट्रेस क्या है सिग्मा जेड, तो सिग्मा जेड का वैल्यू किस प्रकार से निकाला जाता है आपको बता चुके हैं। अब देखिए यहाँ क्या ले रहे हैं हम, स्टेडी स्टेट सीपेज। यहाँ पर क्या है आपका वाटर जो है इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। आपको बताएं थे कि वाटर जब भी फ्लो करता है तो वहां पर क्या प्रेशर डेवलप करता है, और वो प्रेशर आपका सभी डायरेक्शन में क्या रहता है, सेम रहता है। अब यहाँ देखिए विद्यार्थी हमको मेन निकालना रहता है सिग्मा एन, यानी कि आपका परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो स्ट्रेस रहता है। तो अब देखिए ऊपर से स्ट्रेस लगेगा परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कितना सिग्मा एन, और यहाँ पर आपका क्या वाटर फ्लो कर रहा है, तो इसके द्वारा भी आपका प्रेशर डेवलप होगा। तो इसका कंपोनेंट जो होगा आपका वर्टिकल डायरेक्शन में वो मान लेंगे U N. तो ऊपर से देखिए सिग्मा एन लग रहा है और नीचे से आपका U N लग रहा है, तो यहाँ पर नेट जो प्रेशर होगा वर्टिकल डायरेक्शन में sigma N minus U N, यानी कि यहाँ U N निकालेंगे और सिग्मा एन निकालेंगे। उसके बाद आगे आपको बताएंगे कि Factor of Safety किस प्रकार से निकलेगा। तो यहाँ देखिए आपका सिग्मा जेड यहाँ आई एंगल पर आता है प्रेजेंट, तो इसका परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कंपोनेंट कितना हो जाएगा sigma Z into cos i, और आपका जो टेंजेंशियल डायरेक्शन में टाउ रहता है इसका वैल्यू हो जाता है sigma Z into sine i. उसके बाद देखिए यू जो आपका पोर वाटर प्रेशर है इसका भी कंपोनेंट तोड़ेंगे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, तो इसका भी वैल्यू हो जाएगा you cos आई और टेंजेंशियल में हो जाएगा you sign आई। यहाँ यू का वैल्यू हो जाएगा gamma W into H into cos i. ये जो वैल्यू है आपका यू का, जिस प्रकार से आपका सिग्मा जेड बराबर हुआ gamma into Z into cos i, उसी प्रकार से यू का वैल्यू हो जाएगा gamma W into H into cos i. यहाँ गामा डब्ल्यू क्यों नहीं, क्योंकि वाटर के लिए हम निकाल रहे हैं तो वाटर के लिए गामा डब्ल्यू हुआ। यहाँ हाइट आपका एच डिस्टेंस तक है इसलिए यहाँ एच दिए हैं। अब देखिए विद्यार्थी यहाँ लिखे सिग्मा एन, जो फॉर्मूला होता है क्या होता है sigma Z into cos i. उसके बाद सिग्मा जेड का वैल्यू होता है क्या gamma Z into cos i. यहाँ देखिए कॉस आई पहले से प्रेजेंट है, दोनों मल्टीप्लाई हुआ हो जाएगा कॉस स्क्वायर आई। उसके बाद आपका टाउ जो होता है sigma Z into sine i, sigma Z का वैल्यू क्या होता है gamma Z into cos i, अगर जिसको साइन में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये वैल्यू आ जाएगा। देखिए सिमिलरली U N क्या हो जाएगा gamma W into H into cos square i. यहाँ मान लेते हैं कि आपका जो वाटर है आपका एच दूरी तक क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है, तो इसलिए यहाँ जेड की जगह पर हम क्या लिखेंगे एच, और गामा की जगह पर क्या लिखेंगे गामा डब्ल्यू, because क्या है वाटर के लिए रहे तो वाटर के लिए हो जाएगा gamma W into H into cos square i. अब देखिए विद्यार्थी ऊपर जो जो चीज बताए हैं उसी चीज को हम लिखें कि let us consider condition in which the water table is at a depth of h. यहाँ आपका वाटर का जो डेप्थ है वो एच है। Above the failure plane and seepage takes place. Above the failure plane यानी कि फेल्योर जो प्लेन है इससे एच डिस्टेंस पर क्या आपका वाटर जो है सीपेज कराने की फ्लो हो रहा है। उसके बाद देखिए क्या लिखेंगे, since steady seepage takes place parallel to the slope, hence failure plane is also being subjected to additional pore water pressure of magnitude gamma W into H into cos square i. जो ऊपर आपको बताएं gamma W into H into cos square i, वही चीज यहाँ लिखे हैं। Normal to the plane of upward direction, यहाँ क्या है आपका अपवर्ड डायरेक्शन में नॉर्मल में क्या लगेगा एक एडिशनल प्रेशर जो क्या है gamma W into H into cos square i. अब देखिए ऊपर से सिग्मा एन और नीचे से U N, यहाँ यू नहीं U N हो जाएगा, यानी U N बराबर gamma W into H into cos square i. तो दोनों का अगर जो नेट निकालेंगे तो sigma N minus U N हो जाएगा। वही लिखिए normal stress on failure plane C D. अब देखिए फेल्योर प्लेन जो आपका सी डी है इस पे देखते हैं कि नॉर्मल स्ट्रेस नेट कितना लगे, तो इसके लिए क्या करेंगे सिग्मा एन में U N को घटा देंगे तो आपका नेट स्ट्रेस आ जाएगा इन डायरेक्शन ऑफ नॉर्मल। तो देखिए यहाँ सिग्मा एन नेट बराबर क्या लिखे हैं, sigma Z into cos i minus U N. Sigma Z का वैल्यू क्या होता है, gamma Z into cos i. अब यहाँ कॉस आई पहले से प्रेजेंट है, दोनों मल्टीप्लाई होगा हो जाएगा कॉस स्क्वायर आई। और U N का वैल्यू क्या था, gamma W into H into cos square i. अब देखिए दोनों में क्या कॉमन है, कॉस स्क्वायर आई। तो कॉस स्क्वायर अगर जो आई बाहर निकालेंगे तो आपका वैल्यू हो जाएगा gamma Z minus gamma W into H. अब देखिए टेंजेंशियल स्ट्रेस बराबर क्या होता है, टाउ बराबर sigma Z into sine i. Sigma Z का वैल्यू क्या होता है, gamma Z into cos i और साइन आई अपना जगह पे है। अब देखिए विद्यार्थी आपको Factor of Safety निकालना है तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, tau F by tau. Tau F का वैल्यू क्या होता है, sigma N into tan phi, और टाउ का वैल्यू यहाँ निकालनी है। अब देखिए सिग्मा एन का वैल्यू ये रखेंगे और टाउ का वैल्यू ये रखेंगे तो आपका Factor of Safety जो है निकल कर आ जाएगा one minus gamma W into H by gamma into Z into tan phi बटे टेन आई। ये विद्यार्थी आपको कैसे आया है, जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका इतना वैल्यू आ जाएगा। अब देखिए नीचे क्या लेंगे कि where gamma is average unit weight of the soil above the failure plane, यानी फेल्योर प्लेन के जो ऊपर आपका सॉइल है उसका एवरेज यूनिट वेट क्या है, गामा, जो आपका यहाँ प्रेजेंट है। अब देखिए आपको एक्स्ट्रा यहाँ कुछ बताते हैं कि if Z minus H, Z minus H कहने का मतलब क्या है, टोटल आपका डेप्थ जेड है, एच यहाँ आपका वाटर लेवल इतना तक प्रेजेंट है, इसलिए इतना आपका डिस्टेंस बचेगा जेड माइनस एच। तो वही चीज लिखे हैं कि if Z minus H depth of the soil has total unit weight gamma and soil below water table will be in the saturated condition, यानी कि आपका जो इतना डिस्टेंस है एच का, यहाँ पर जो आपका सॉइल है वो सेचुरेटेड है, तो इस कंडीशन में आपका यूनिट वेट का वैल्यू क्या होगा, उसका फॉर्मूला ये है। अब देखिए विद्यार्थी नीचे क्या लिखें कि if water table rises to ground level then entire soil become saturated and H becomes Z. इसका मतलब क्या है कि अगर जो आपका ये डेप्थ एच है ये बढ़कर कितना हो जाता है, टोटल जेड हो जाता है, तो इस कंडीशन में आपका क्या है, Factor of Safety का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, one minus gamma W into H by gamma Z. अब देखिए इसमें क्या करेंगे हम, एच की जगह पर जेड रख देंगे, because क्या है आपका जो डेप्थ ऑफ वाटर है एच आपका ग्राउंड लेवल तक हो गया, यानी कि जेड बराबर एच हो जाएगा। तो वही हम यहाँ जहाँ एच रहेगा वहाँ पर हम जेड को पुट किए हैं तो आपका Factor of Safety हो जाएगा one minus gamma W into Z by gamma sat, यहाँ सेचुरेटेड हो जाएगा तो gamma sat into Z into tan phi by tan i. That means factor of safety बराबर क्या हो जाएगा, one minus gamma W into Z by gamma sat into Z into tan phi बटे टेन आई। पीछे में आपका ये रिजल्ट आया है, इसी को हम लिखे हैं। यहाँ देखिए Factor of Safety कितना आया था, one minus gamma W into Z by gamma sat into Z into tan phi बटे टेन आई, उसी चीज को यहाँ हम लिखे हैं। अब देखिए यहाँ पर Factor of Safety क्या हो जाएगा, one minus gamma W by gamma sat, Z Z cancel हो जाएगा तो आपका ये वैल्यू बचेगा इंटू टेन फाइव बटे टेन आई। अब देखिए इसको अगर जो कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर आ जाएगा gamma sat minus gamma W by gamma sat. अब देखिए आपका gamma sat minus gamma W का फॉर्मूला होता है गामा डैश, यानी कि सबमर्ज्ड यूनिट वेट, तो इसलिए gamma sat minus gamma W की जगह पर लिख दिए हैं गामा डैश, और इंटू क्या है टेन फाइव बटे टेन आई। अब देखिए प्रैक्टिकली देखा गया है कि गामा सेट का जो वैल्यू होता है अप्रोक्सीमेशन इक्वल टू होता है टू इंटू गामा सबमर्ज, यानी कि गामा सेट बराबर हो जाएगा टू इंटू गामा डैश। अब देखिए गामा सेट की जगह पर रख देंगे टू इंटू गामा डैश, तो आपका वैल्यू आ जाएगा Factor of Safety का one by two tan phi बटे टेन आई। यानी कि आपको याद रखना है कि जब आपका स्टडी स्टेज सीपेज में जब आपका सॉइल प्रेजेंट रहता है तो उस कंडीशन में Factor of Safety क्या हो जाता है, वन बाय टू से मल्टीप्लाई हो जाता है इन केस ऑफ ड्राई या सेचुरेटेड या सबमर्ज्ड। आपका ड्राई था या तो सेचुरेटेड था या सबमर्ज था तो उस केस में आपका Factor of Safety कितना आता था, टेन फाइव बटे टेन आई। लेकिन यहाँ आपका जब स्टडी स्टेज सीपेज का कंडीशन आता है तो वन बाय टू से क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई। वही चीज लिखें कि in steady state seepage condition factor of safety हो जाता है one by two tan phi बटे टेन आई। तो देखिए विद्यार्थी आपको ड्राई के लिए, सेचुरेटेड के लिए, सबमर्ज्ड के लिए और स्टडी स्टेट सीपेज के लिए चारों केस आपको बता दिए हैं कि Factor of Safety कितना आएगा। नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताएंगे एनालिसिस ऑफ इन्फिनाइट स्लोप, लेकिन आपको किसके लिए, फॉर कोहेसिव सॉइल यानी कि सी फाइव सॉइल के लिए। आपको कोहेशनलेस सॉइल के लिए जो चार केस था आपको चारों के बारे में आपको Factor of Safety क्या होगा निकालने के लिए आपको बताए हैं। नेक्स्ट लेक्चर में आपको स्टार्ट करेंगे कोहेसिव सॉइल के लिए आपको Factor of Safety निकालना बताएंगे, जिसमें भी आपका क्या है चार केस होता है, ड्राई का, सबमर्ज्ड का और सेचुरेटेड का, उसके बाद स्टेडी स्टेट सीपेज का। आज का वीडियो लेक्चर यहाँ स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में आपको स्टार्ट करेंगे फॉर कोहेसिव सॉइल के लिए Factor of Safety निकालने के लिए। आज के वीडियो लेक्चर में आपको कहीं डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में उस डाउट को कमेंट करें, हम आपकी डाउट को दूर करने की कोशिश करेंगे। आज के हमारे वीडियो लेक्चर आपको कैसा लगा है आप कमेंट सेक्शन में करके बताएं। Thank you विद्यार्थी।